वेट कर रहा हूँ मैं भी लोगों का, जब आ जाएंगे तब फिर बात शुरू होगी। कुछ मज़ेदार बातें बताऊंगा जानकारी के लिए, सुनकर ताज्जुब होगा, क्योंकि यार हमने तो सुनी नहीं ऐसी बात, है ना। और सतीश पोपट हेलो। और मतलब जो बातें मैं बताऊंगा उसके बाद फिर सवालों का जवाब दूंगा, पहले नहीं। पहले कुछ बातें कहानी किससे सुनाऊंगा है, वो तो पढ़ लिया होगा टाइटल तुम लोगों ने, वहाँ पर लिखा हुआ था कि मृत्यु के बाद क्या या आफ्टर The Death. भारत में तो ऐसा होता है कि जब किसी की मृत्यु हो जाती है, घर पे हो जैसे मान लो, तो जो आपके हमारे तौर तरीके होते हैं उसके बाद मृत्यु उपरांत वो सब हम करते हैं। हॉस्पिटल में होती है तो हम सीधे वहाँ से डेड बॉडी अपने घर में लेके चले आते हैं, अपने प्रियजन की जिसकी मृत्यु हुई होती है। बहुत से लोग उसको नहलाते हैं और उसके बाद कपड़े पहनाते हैं, ऐसे इस प्रकार से करते हैं। America में जो है वो अलग हिसाब होता है, जब जब किसी की मृत्यु हो जाती है तो उसका हिसाब एकदम अलग होता है बिल्कुल। जैसे मान लो अगर घर में मृत्यु हो गई स्वाभाविक, कोई सोता रह गया, आपने सुबह देखा करे वो तो लगता है मृत्यु हो गई, तो आपको नाइन वन वन को कॉल करनी पड़ेगी, वो आएंगे वहाँ से, डॉक्टर आएगा, उसको सर्टिफाई करेगा डेथ को। और उसके बाद में ये होता है कि एक यहाँ पर डिपार्टमेंट है, चाहे डेथ कहीं पर भी हो आपकी, कहीं भी डेथ हो, हॉस्पिटल में हो आपकी, या किसी <clears throat> क्या बोलते हैं जो ओल्ड एज होम होते हैं वहाँ पर अगर डेथ हो वहाँ पर, तो सबके लिए अलग अलग एक विभाग है जहाँ पर आपको इन्फॉर्म करना पड़ेगा। आपको सबसे पहले घर नहीं ला सकते हो आप बॉडी को, बॉडी वहीं रहेगी। पहले एक विभाग है जिसको आपको इन्फॉर्म करना पड़ेगा, आपको उन्हें बताना पड़ेगा कि भाई यहाँ पर, या तो हॉस्पिटल दे देगा डेथ का सर्टिफिकेट, लेकिन घर आप तब भी नहीं ला सकते उसको। जैसे हम लोग तो घर ले आते हैं ना, अपने जिसकी पारिवारिक सदस्य की मृत्यु होती है उसको घर ले आते हैं। यहाँ पर जब हॉस्पिटल में डेथ होगी, हॉस्पिटल सर्टिफिकेट देगा, उसके बाद आपको एक, एक अलग डिपार्टमेंट है जिसको आपको इन्फॉर्म करना पड़ेगा कि भाई, या हॉस्पिटल उनको इन्फॉर्म करेगा कि यहाँ पर डेथ हो गई है हमारे प्रियजन की। तो उसके बाद फिर वो जो है बॉडी जो है आपके प्रियजन की, वो घर नहीं लाओगे आप, वो एक फ्यूनरल होम्स होते हैं जो फ्यूनरल या दाह संस्कार के लिए वो लोग सक्षम हैं या वो लाइसेंस होता है उनके पास। फिर चाहे आपका धर्म कोई भी हो, आप हिंदू हो, मुस्लिम हो, क्रिश्चियन हो, यहूदी हो, कोई भी हो, आप आपकी जो बॉडी है वही लोग लेके जाएंगे। और वो स्पेशलिस्ट होते हैं हर एक धर्म के।
आपको ढूंढना पड़ेगा। बहुत सारे लोग जो होते हैं तो पहले से ढूंढ के रखते हैं कि भाई अगर हमारे प्रियजन की मृत्यु होगी, अगर हमारा हमारा हिंदू रिलीजन है या हमारा मुस्लिम रिलीजन है या हमारा पारसी रिलीजन है या जो भी रिलीजन है, उसके अकॉर्डिंगली आप सर्च करो, आपको मिल जाएंगे वो वो फ्यूनरल होम्स जो हैं। और फिर जब आपके किसी प्रियजन की डेथ हो रहे तो आप उनको इन्फॉर्म कर दो, वो आएंगे, बॉडी को लेके जाएंगे, बॉडी को फिर आपकी क्या कहते हैं प्रिपेयर किया जाएगा और जिस जो साइंटिफिक तरीके से। उसके बाद ये होता है कि बहुत से केसेस में ये होता है कि आप बॉडी को क्रिश्चियन जो होते हैं वो चर्च में ले आते हैं जहाँ पर लोग उनके अंतिम दर्शन के लिए आते हैं, हिंदू लोग उसको टेम्पल में ले जाते हैं और शायद मुस्लिम जो वो मॉस्क में ले जाते होंगे अपने यहाँ पर उनको वो देख सकें। तो लाने के जो तरीके हैं वो ये है कि आप आप नहीं ला सकते हो, वो जो स्पेशलिस्ट जो डिपार्टमेंट है उसका वो सारा कार्यक्रम करेगा, उसका बॉडी को प्रिपेयर करेगा, उसके बाद आप कुछ समय के लिए ला सकते हो। उसके अलावा एक बड़ी और मज़ेदार है बात यहाँ पर यह है कि <clears throat> यहाँ पर America में शवों का दाह संस्कार करने की इजाज़त नहीं है। जैसे अपने यहाँ तो चिताओं चिता पे जलाया जाता है, हमारे यहाँ तो हिंदू परंपरा के अनुसार, यहाँ पर कहीं पर भी आपको इस उसकी इजाज़त नहीं है कि आप चिता पे शवों को जला सको, उसकी कोई इजाज़त नहीं है। केवल और केवल एक एक स्टेट है कोलोराडो, और वहाँ का भी एक शहर है, उसका नाम है क्या है, मैंने देखा था उसका नाम था क्रीस्टोन, एक शहर का नाम है, कोलोराडो में है वो, कोलोराडो में सिर्फ वहाँ पर, और वो भी केवल क्रीस्टोन के जो निवासी हैं उनको ही ये सुविधा प्राप्त है कि साल में आठ से या दस लोग जो हैं वो उनका जो है अंतिम क्रिया जो होती है वो चिता के ऊपर हो सकती है, और बाकी पूरे America में कहीं पर भी अलाउड नहीं है। उसके बाद यह है कि बॉडी आप घर पे ला नहीं सकते हो। जैसे हम लोग तो नहलाना धुलाना करते हैं, बहुत सारे बहुत सारे धार्मिक मान्यताओं के अनुसार बॉडी को नहलाया जाता है, उसको कपड़े पहनाए जाते हैं, वो सारा काम वही करेंगे आपका जो फ्यूनरल होम वाले हैं, आप घर पे कुछ नहीं कर सकते हो। और उसके बाद ये कि तरीके जो है कि आप यहाँ पर जाकर आपको चॉइस है आपकी कि आप किस प्रकार से चाहते हो दाह संस्कार अपने परिजन का करवाना। मुस्लिम, क्रिश्चियंस और बहुत सारे धर्मों में तो ये होता है कि वो लोग दफन करते हैं या ब्यूरियल होता है, तो ब्यूरियल करने के उसको बोलते हैं ब्यूरियल, जो दफन दफनाया जाता है बॉडी को। उसके लिए फिर ये कि स्पेशलिस्ट फ्यूनरल होम्स हैं, आप उनसे कांटेक्ट करो, वो सारा कुछ आपके लिए प्रिपेयर करेंगे। और जितना यहाँ मेरे को पता, हमारी स्टेट में जो है शायद एक जगह पर सिएटल में कोई ऐसा है जहाँ पर मुस्लिम्स की वो ग्रेवयार्ड है सिएटल में। अन्यथा ये होता है कि एक ही ग्रेवयार्ड है या शमशान है, उसी में अलग अलग हिस्से हो सकते हैं कि हिंदू के लिए अलग है, मुस्लिम के लिए अलग है या किसी और रिलीजन के लिए अलग है। तो अगर आपको ब्यूरियल कराना है या आपको दफन करवाना है अपने अपने परि परिजन को, तो आप उसी एजेंसी के पास जाओगे, उनसे बात करोगे, वही सारा आपका इंतजाम करेंगे, सारा सब कुछ वो करेंगे सारा।
उसके अलावा एक दूसरा तरीका क्रीमेशन का। क्रीमेशन में ये होता है कि हाई टेम्परेचर में बॉडी को जो है बर्न किया जाता है और फिर उसकी जो एशेज़ है, वो एशेज़ जो परिवार के लोग थे उनको वो ले जा सकते हैं, उनकी जो राख होती है या ऐश जो होती है। लेकिन जो वो ऐश है उसको आपको नदियों में या तालाबों में या जहाँ फ्लोइंग वाटर है उसमें प्रवाह करने की उसको इजाज़त नहीं होती उसकी। लेकिन जितना मेरे को पता है कि आप समुद्र में उसके लॉ हैं उसके कि कहाँ पर जाकर उन अस्थियों का वो राख मिलेगी आपको, अस्थियाँ जिसको हम अस्थियाँ कहते हैं, इनफैक्ट यहाँ पर ऐश मिलती है बिल्कुल वैसी, उसको वहाँ पर जाकर आप विसर्जन कर सकते हो। अलग अलग स्टेट के हिसाब से अलग अलग लॉ होते हैं, लेकिन चिता पे दहन जो होता है वो कहीं पर भी पूरा America में अलाउड नहीं है। उसके बाद एक और बड़ा मज़ेदार यहाँ पर होता है, यहाँ पर होता है एक, अब ये आपके ऊपर है कि आप कौन सा तरीका चाहते हो अपने प्रियजन के मृत्यु के बाद में, आप उसको ब्यूरियल चाहते हो, उसको दफनाना चाहते हो, या आप क्रीमेशन चाहते हो कि एक बिजली की भट्टी होती है उसमें हाई टेम्परेचर पर उसको बॉडी को जलाया जाता है और एशेज जो होती हैं वो परिवारजनों को दे दी जाती हैं। या फिर एक और तरीका भी यहाँ पर, उसको बोलते हैं नेचुरल ऑर्गेनिक रिडक्शन। मेरे ख्याल से आप में से बहुत सारे लोगों ने सुना नहीं होगा कि ये भी ऐसा कोई तरीका होता है मृत्यु उपरांत जो लोग अपने परिजनों के लिए पसंद करते हैं, नेचुरल ऑर्गेनिक रिडक्शन। इसमें सारी स्टेट में अलाउ नहीं है, लेकिन बहुत सारी स्टेट में America की ये लीगल है, ये नेचुरल ऑर्गेनिक रिडक्शन। अगर कोई ये चूज़ करता है नेचुरल नेचुरल ऑर्गेनिक रिडक्शन अपने प्रियजन का या परिवार के किसी सदस्य का या इवन अपने जानवर का, गाय भैंस या, या कुत्ता बिल्ली जो भी आपका, अगर आप ये चूज़ करते हो कि हमें इस तरीके से करवाना है नेचुरल ऑर्गेनिक रिडक्शन, इसमें क्या होता है कि जो बॉडी के जो पार्ट्स होते हैं सारा, उनको कंपोस्ट में कन्वर्ट कर दिया जाता है, खाद बना दी जाती है उनकी, है ना मज़ेदार बात, खाद बना दी जाती है। खाद को जो है वो यूज़ किया जा सकता है कंपोस्ट जैसे पेड़ पौधों के लिए। तो बहुत सारे लोग इसको, इस तरीके को भी अडॉप्ट करते हैं। या तो आपको दे देंगे वो जो कंपोस्ट है, जो खाद बनी है उसकी आपके, आपके प्रियजन की, वो आप ले जाओ। उसका ये होता है उसमें कि वो जो बॉडी के ऑर्गन्स होते हैं उसको वो चार छः हफ्ते के लिए, वो छः हफ्ते में ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है। यहाँ पर नेचुरल ऑर्गेनिक रिडक्शन का जो है बॉडी का, उसके लिए बॉडी के ऑर्गन्स जो होते हैं उनको भूसा और लकड़ी के चिप्स और कुछ और नेचुरल, नेचुरल केमिकल्स उसके साथ में डाले जाते हैं और उसको ज़मीन के अंदर चार से छः हफ्ते के लिए रखा जाता है बॉडी के ऑर्गन्स को, और फिर वो कंपोस्ट या खाद में बदल जाती है। आप चाहो तो ले जाओ उसको और यूज़ कर सकते हो आप खाद जैसे उसको, और या फिर उसको जो नेचुरल हैबिटेट होते हैं कि वो सॉइल में कन्वर्ट हो जाती है बॉडी पूरी एक तरीके से, <clears throat> तो उसको खाद के रूप में यूज़ किया जा सकता है। या तो परिवारजन चाहें तो वो खुद ले जाएं उसको, या फिर क्या कहते हैं वो जो जिस जगह पर आपने करवाया वो उसको उसको डिस्पर्स कर देते हैं कहीं ले जाकर, तो वो एक तरीके से मट्टी बन जाती है, बिल्कुल जैसे कहते हैं ना मट्टी में मिला दूंगा तो मट्टी बन जाती है। उसके अलावा एक चौथा और तरीका है, ये चार तरीके हैं, इनमें से आप कोई सा भी तरीका अपने परिवारजन की जिसकी मृत्यु होगी उसके लिए आप अडॉप्ट कर सकते हो। वो है एल्कलाइन हाइड्रोलिसिस, एक तरीका ये भी है एल्कलाइन हाइड्रोलिसिस। इसमें यह होता है कि <clears throat> पानी और कोई अल्कलाइन केमिकल और हीट और कभी-कभी प्रेशर, एक वेसल होती है, उस वेसल के अंदर पूरी बॉडी को डाल दिया जाता है और बॉडी जो है उसमें कुछ घंटों के अंदर जिन कंपोनेंट से या हमारी बॉडी मिलकर बनी होती है वो सारे उन कंपोनेंट में कन्वर्ट हो जाती है, पूरी डिसॉल्व हो जाती है एक तरीके से बॉडी जो होती है वो सारी। और फिर वो जो एक तरीके से कहो आप ये कह सकते हो कि बॉडी जो है वो एक पानी में कन्वर्ट हो जाती है, बिल्कुल पानी में सारी। ये भी सारी स्टेट में लीगल नहीं है, कुछ स्टेट में लीगल है। और फिर वो जो वो जो पानी में जो बॉडी कन्वर्ट हो जाती है उसको ड्रेनेज, जो ड्रेनेज होता है, जो वेस्ट वाटर सिस्टम होता है उसमें डाल दिया जाता है। और जो हड्डियाँ जो होती है वो इतनी ब्रिटल हो जाती है कि उनको एक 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 क्या बोलते हैं मिक्सी टाइप की चीज़ होती है, उसमें उसको पूरा पाउडर बना के और उसको जो है ड्रेनेज सिस्टम में डाला जा सकता है उसको, या वेस्ट वाटर का जो सिस्टम होता है उसके अंदर उसके अंदर डाल देते हो। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि जब किसी की मृत्यु हुई आपके घर में तो आप कौन सा तरीका अडॉप्ट करते हो उसके लिए। आप चाहते हो कि ब्यूरियल हो उसके लिए, तो उसके लिए आपको जाना पड़ेगा किसी एजेंसी के पास। यहाँ पे हर एक काम के लिए एजेंसियाँ हैं, हर एक काम के लिए आपको एजेंसी के पास जाना पड़ेगा, वो एजेंसी सब कुछ वही करेगी। ये बेशक है कि एक एक तरीका और होता है, उसको बोलते हैं होम इन्विटेशन। यहाँ पर होम इन्विटेशन नहीं, होम विजिटेशन, होम विजिटेशन बोलते हैं उसको, कि अगर आप चाहें, जैसे हमारे यहाँ ये होता है कि जब मृत्यु हो जाती है किसी की तो शव को रखा जाता है, लोग आते हैं, मिलने वाले रिश्तेदार आते हैं, देखते हैं उसको, सब कुछ करते हैं। तो वो भी एक प्रोसेस है जो संभव है कि डेड बॉडी को आप होम विजिटेशन के लिए ला सकते हो, लेकिन वो करेंगे सब कुछ वही, आपने कुछ नहीं करना उसमें। वो जो कंपनी जिससे आपने कांटेक्ट किया है वो लोग सब उसको बॉडी को प्रिपेयर करेंगे। उसके बाद में आप बॉडी को कुछ समय के लिए अपने घर पे या चर्च में या मंदिर में या मस्जिद में वहाँ लेके जा सकते हो, और फिर आपके जो मिलने वाले लोग हैं वो उसको देख सकते हैं। उसको छूना जो है वो परमिशन नहीं होती, लेकिन कुछ केसेस में छू भी सकते हो आप उसको। तो यार ये तरीका होता है यहाँ पर। तो अभी सोचो, अभी हमारे यहाँ किसी की एक परिचित की हमारे यहाँ मृत्यु हुई है, तब मेरे को पता लगा, तो जो बॉडी थी वो घर घर तो ला नहीं सकते हो आप, तो वो वहीं रख लेते हैं अपने यहाँ, उनके फ्रीज़र होते हैं बड़े बड़े, उसमें रख लेते हैं बॉडी को। और उसके बाद तीन दिन का समय होता है आपके पास, तीन दिन का समय होता है कि आप जाओ <clears throat> और जाकर जो फ्यूनरल होम्स हैं उनसे बातचीत करो, देखो भाई आपको कौन से का सस्ता सस्ता पड़ रहा है, सस्ता वाला चाहिए आपको या महंगा वाला चाहिए या बहुत महंगा वाला चाहिए, या जैसे मैंने अभी चार तरीके बताए कि ब्यूरियल या क्रीमेशन या नेचुरल ऑर्गेनिक रिडक्शन या फिर अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस, इन चारों में से जो भी तरीका आपको पसंद है वो आप अपने परिजन के लिए उसको अप्लाई कर सकते हो। तो ये एक डिफरेंस होता है यहाँ पर। और जैसे मैंने पहले बताया था, ये बात फिर से बता रहा हूँ कि जो आपके धार्मिक जो भी रीति रिवाज हैं अपने उसको लेकर वो, वो आप कर सकते हो, लेकिन बॉडी जो है वो उन्हीं लोगों के पास जाएगी जो एजेंसी हैं, जो इस काम में माहिर हैं या जो इस काम के स्पेशलिस्ट हैं, उन्हीं के पास जाती हैं। फिर वही सब प्रिपेयर करके बॉडी आपको दे देंगे और उसके बाद जो भी आपका तौर तरीका हो। और आमतौर से तो यहाँ पर ये होता है कि आप ज़मीन में भी दफन करा सकते हो, दफन करवाते हैं, और जो जलाते हैं उनके लिए फिर क्रीमेशन है, वहाँ जाएंगे आप, क्रीमेशन हो जाएगा, राख जो है वो एशेज जो है वो आपको दे दी जाएंगी। उसको स्प्रेड करने के या बिखेरने के अलग अलग लॉ हैं जो अलग अलग स्टेट में अलग अलग होते हैं। तो यार ये चक्कर होता है। <clears throat> अब तुम्हारे कुछ क्वेश्चन देखता हूँ, और मैंने जो भी ये बताया है जितना भरसक मेरे, मेरे को नॉलेज थी, जो इतना, जितना मैंने पढ़ा है। और एक और बात है ना कि देखो हर एक, हर एक जो विषय है ना कोई भी, वो बहुत विशाल होता है, उसकी मतलब सीमाएं जो है वो कोई सीमा से बाहर होता है वो कोई भी सब्जेक्ट। तो एक साधारण इंसान की भाषा में जितना मैं बता सकता हूँ उतना बताने का मैंने प्रयास किया है। अब देखता हूँ कुछ सवाल आप लोगों के, और अगर, अगर मेरे को पता होगा तो मैं आपको बताऊंगा, वरना आप गूगल पे जा सकते हो। मेरे जो भी अभी जो मैंने जो मैंने जो चार तरीके मैंने बताए थे उसमें आपको अगर और जानकारी चाहिए, आप चाहते हो कि आपको डीप नॉलेज चाहिए उसकी, तो सारा आपको गूगल के ऊपर अवेलेबल है। लेकिन ये चार तरीके होते हैं यहाँ पर जो मृत्यु उपरांत उनमें से कोई एक तरीका आप अपने परिजन के लिए चूज कर सकते हो। अब तो हम लोग के सवाल देखता हूँ। Mohit sir, I am 24 years old, everything is going wrong, work, friendship and every step I am taking is going wrong, like everything from past 3 months. Suggestions please tell how to handle all the negativity. देखो मैं हर एक, हर एक बार मैं इस जब नेगेटिविटी की बात आती है ना तो मैं एक बात करता हूँ हमेशा हमेशा, हम में से अधिकांश लोग जो हैं, अधिकांश लोग वो उनका कोई ना कोई, कोई भगवान या गॉड या खुदा वो होता है ना किसी ना किसी का। तो मैं एक बात हमेशा ये कहता हूँ कि या तो मानो और या मत मानो, हमेशा। और पता नहीं कितने लोगों ने मेरी इस बात को माना है, पता नहीं कितने, मैं तुमको बता रहा हूँ। और तमाम जगह पर हैं, ऑस्ट्रेलिया में हैं, इंग्लैंड में हैं, और जर्मनी में हैं, चाइना में हैं, और यहाँ पर यूएस, यूएसए में, जो कभी मेरे वीडियो देखते थे, लाइव मेरे सेशन देखते थे, और उसके बाद वो जब कहीं पहुँच गए तब उन्होंने कहा कि राजन सर आपके जो, जो मोटिवेशनल बातें थी उसने मेरी लाइफ में बहुत काम किया। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ मोहित भाई कि अगर आप किसी को मानते हो, देखो यार, या तो मानो और या मत मानो, है ना। अगर तुम्हारे हिसाब से भगवान है अगर तुम्हारे हिसाब से भगवान है तो फिर उसके लिए तो कुछ भी असंभव नहीं है ना। तो जब कोई प्रॉब्लम है जीवन में, जब कोई समस्या है, तो कहाँ जाओगे फिर? वहीं जाना चाहिए ना आपको जो आपका भगवान है। अगर आप उसके पास नहीं जाते हो और सोचते हो कि कहीं और से कुछ होगा तो फिर मत मानो। या तो अगर मानते हो उसके पास जाओ, उसे बताओ एक दोस्त की तरह अपनी समस्याओं को। मेरा मानना है कि वो कोई है, वो हो सकता है वो कोई एलियन गॉड भी हो, है ना। कोई हमारे ऐसा तो है नहीं ना कि हमारी एक सभ्यता है, हम ही इंसान के रूप में यहाँ पर हैं। हो सकता है हमसे कहीं उन्नत सभ्यताएं हों इस ब्रह्मांड के अंदर, और उनमें से किसी सभ्यता ने हमारे को बनाया हो, वही एलियन गॉड है हमारा, तो वो सुनता हो सब कुछ। तो जिसको मानते हो उसके पास जाओ, ट्राई दिस, उससे कहो। और मेरा मानना है कि वो है एक ही, है ना। हम अपने अपने धर्म के हिसाब से सब अलग अलग मानते हैं, लेकिन वो है, वो है एक ही। उसके पास जाओ अपनी फरमाइश लेके, ट्राई तो करो उसको छोटी छोटी समस्याओं के लिए अपनी। यहाँ तक अगर कभी पीठ में दर्द हो रहा, मैं सच बता रहा हूँ, सबसे पहले अगर किसी के पास जाना तो उसके पास जिसको आप अपना भगवान, अपना खुदा या गॉड या जो भी कहते हो आप, उसके पास जाओ, ट्राई करो इसको, देखो वर्क करता है। अबे सुजीत क्या हाल है? राम चाचा जी thank you for advice. आज मेरी होने वाली वाइफ के बर्थडे है, बर्थडे विश कर दो उसको, वो भी देख, वो भी देखती है आपको। कृष्णा नाम है उसका। अरे कृष्णा हैप्पी बर्थडे, जन्मदिन मुबारक हो बहुत बहुत तेरे को। और तू मेरा लाइव देखती है, बहुत अच्छी बात है। और मैंने इसको सुजीत को मैंने बहुत सारी बातें बताई हैं एक अच्छे वैवाहिक जीवन के लिए। जब कभी तुम लोग का विवाह होगा उसके बाद शायद अगर ये उनको अप्लाई करेगा तो सुखी जीवन होगा तुम्हारा बहुत। कौन है? क्रिश्चियन शुभम चाचा, काश आप मेरे भाई, मित्र, दोस्त और फादर होते। अबे मैं तुम लोग का दोस्त तो हूँ ना, उसमें कहने की क्या बात है, मैं हूँ दोस्त तुम लोग का। तुम लोग जानते हो, तुम जिन लोगों से मेरी फ़ोन पे बात होती है कि मैं तुम्हारा एक फादर भी समझ सकते हो मेरे को, आप अपना दोस्त भी समझ सकते हो आप। और जिन लोगों से मेरी बात होती है वो जानते हैं कि वो, वो मेरे दोस्त हैं। और मतलब जो बातें सारी दुनिया ने उन्होंने किसी को नहीं बताई होंगी। आप में से ही बहुत सारे लोग यहाँ बैठ के सुन रहे होंगे जो साथ सारी बातें वो मेरे साथ शेयर करते हो, तो मैं तेरा दोस्त हूँ यार। हम्म, आपका पी आर का ये तो बहुत पुरानी बात हो गई यार, पी आर है सिटीजनशिप, मेरे पास सिटीजनशिप है। हम्म, हम्म, राजवीर ने कहा कि राम राम जी, भगवान तो है, अगर भगवान नहीं है तो इंसान कहाँ से आया, और हमें कोई तो बनाया है, उसी, उसे ही हम लोग भगवान कहते हैं। देखो इसने कही एक बात ना, देखो घर के अंदर जब होते हैं ना, घर के अंदर आप अपने घर के अंदर, जैसे मैं यहाँ बैठा हूँ अपने घर के अंदर, इस घर के अंदर मैं जिस किसी भी वस्तु को देखता हूँ, जो भी कोई चीज़ देखता हूँ, एक साधारण सा एक्सप्लेनेशन है भगवान के बारे में जैसी मेरी सोच है। <clears throat> मैंने कहा वो एलियन गॉड भी हो सकता है, ये मैंने कहा ना। जब मैं इस घर में देखता हूँ अपने किसी भी चीज़ को, तो उसे, उस हर एक चीज़ का बनाने वाला कोई ना कोई होता ना, किसी ने उसको बनाया होता। तो जब मैं बाहर निकलता हूँ अपने घर से, और फिर मैं जब इस दुनिया को देखता हूँ तो मैं सोचता हूँ कि यार इनको भी किसी ने बनाया होगा। तब मेरे मन में एक कल्पना आती है कि यार कोई है शायद इनको बनाने वाला। तो मेरा ये ऐसा मानना है और मैंने अनुभव किया है अपने जीवन में हमेशा कि वो कौन है क्या है मुझे पता नहीं, उसका भगवान का तो कोई धर्म नहीं है, हमने तो खैर धर्म भी बना लिए हैं अपने अपने। तो मेरी तो हमेशा मतलब जीवन में कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि मैं उसके पास गया, मुझे पता नहीं वो है कौन, लेकिन मुझे ये पता है जब भी मैं उसके पास गया, जब भी गया, मैं तो रोज़ ही जाता हूँ, उठते बैठते सुबह शाम हर वक्त। जब सुबह घर से निकलता हूँ तो ऊपर देखता हूँ, उससे कहता हूँ बाहर जा रहा हूँ, दया करना प्रभु कि ऐसे काम हो जिससे तू प्रसन्न होता। उसके बाद भी गलती होती है, जब गलती होती है फिर रियलाइज़ करता हूँ, फिर उससे कहता हूँ मुझे पता है, क्योंकि मैं इंसान हूँ ना, आपसे गलती होगी यार, वो उससे मतलब बच नहीं सकते हो। अगर गलती नहीं होगी आपसे तो फिर आप इंसान क्या हुए यार। तो इसलिए ये है यार चक्कर। अरे यार चाचा तुम मेरा कमेंट काहे नहीं पढ़ रहे हो? अजय प्रताप सिंह, अजय प्रताप सिंह माफ़ कर दे यार, वो माफ़ करना जो होता है एक बहुत बड़े लोगों का गुण होता है। एक कहावत सुनी तूने, वो कहते हैं कि इसको तो भगवान भी माफ़ नहीं करेगा। इसका मतलब ये है कि भगवान का चरित्र है कि वो माफ़ करता है, किसी किसी को माफ़ नहीं करता। तो माफ़ करना चाहिए, गलती हुई यार। अब जो कमेंट सामने आते हैं ना वो देख लेता हूँ, फिर एक चक्कर और भी कि वो धड़ाधड़ कॉपी पेस्ट चल रहा होता है। <laughs> तो तेरा कमेंट पढ़ लिया मैंने अजय प्रताप। रॉयलिस्ट क्या हाल है? रॉयलिस्ट नहीं, रॉयल क्या नाम है, रॉयल ललित, प्रेज द लॉर्ड, क्या हाल है? सुखजीत सिंह चाचा जी क्या America में गन culture लीगल है या ये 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 बंद होना चाहिए? अरे यार <laughs> गन culture लीगल और इलीगल की बात नहीं है, यहाँ पर आप इंडिया में तो खरीद सकते हो ना आप गन, लेकिन यहाँ पर ये आप machine guns A K forty seven, A K forty nine, semi automatic जो चाहो खरीद सकते हो। और वो <clears throat> जो शूटिंग होती है वो तो मैंने हमेशा कहता हूँ वो एक एक्सीडेंट से लॉ ऑफ अट्रैक्शन चचा नाम दिया है उसको लोगों ने, सुपर पावर है। हाँ हो सकता है सबने अलग अलग नाम दे रखे ना, मैं इसको मैं उसको नाम देता हूँ ऊपर वाला, मैं कहता हूँ कि ऊपर वाला है कोई वो। लो ये पूछ रहा है चाचा आपको America की नागरिकता कैसे मिली? वो मिल गई यार, पता नहीं पचास लाइव है, देख लो उसमें। <laughs> ओके मैं स्टूडेंट हूँ, थोड़ा मोटिवेट कीजिए। सुमन कुमार सोनी, मोटिवेशन की कोई ज़रूरत भी नहीं उसमें तेरे को। अगर तू स्टूडेंट है तो झोंक दे अपने आप को पढ़ाई में अपनी बेटा पूरी, क्योंकि एक छात्र होने के नाते आपकी जो प्राइमरी ड्यूटी है वो अपनी पढ़ाई के प्रति है, तो झोंक दो उसमें सब कुछ भुला कर अपना सारा कुछ, और फिर अपनी मेहनत को जिसको तुम मानते हो, मैंने कहा जिसको तुम मानते हो, अपनी सारी मेहनत उसके सामने रख दो और उससे कहो तुझे पता है मेरे प्रयास में मैंने कोई कमी छोड़ी नहीं है, बाकी फिर वो देखेगा। ये सच है।
अंकल आपकी बातें दिल छू लेती हैं। इस्लामिक शॉर्ट्स, यार मेरी बातें जो है ना वो एक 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 मैं एक ह्यूमन के तौर पे करता हूँ, धर्म के तौर पर, धार्मिक विश्वास से मेरा कोई वो नहीं लेना देना। मेरे हिसाब से अगर अगर एक धर्म होता ना सारे संसार का, ह्यूमैनिटी जिसको बोलते हैं या मानवता, तो ये जो झगड़े फसाद दंगे सब ये सब हो रहा ना, कुछ भी नहीं होते, क्योंकि सब हम एक से होते ना तब। और मेरा ऐसा मानना कि सब हमारे बनाए हुए हैं यहाँ के। जब भगवान एक है, खुदा एक है, तो फिर मतलब हम सबको भी एक होना चाहिए ना, एक धर्म, मानवता, ह्यूमैनिटी। वो सलमान खान की शर्ट पर लिखा होता ना बीइंग ह्यूमन, वही मेरा मन है, बीइंग ह्यूमन, बस दैट्स इट. रोहित भाई क्या चल रहा है? हाँ यार रोहित, मेरी आज छुट्टी है, क्योंकि जिस दिन मेरी छुट्टी, आज मुझे पता नहीं होता मेरी छुट्टी कब है, कल पता लगा मेरे को कि मेरी छुट्टी है। मेरी बेटी ने मुझसे कहा कि पापा कल मैं जाऊंगी काम पर, तुम्हारी छुट्टी है, क्योंकि मेरी छुट्टी है। वो बैंक में काम करती है, तुम लोग जो रोज़ के आने वाले हो जानते हो मेरे को सब। मोहित क्या कह रहा है? Thank you for the advice sir, I am really shocked. Five five six months back I had discussed about the concept of alien god with my mother, but I believe that there is only one god, humanity is only one religion. देख ले मोहित यार, मैं जो बातें करता हूँ, जो बताता हूँ, मेरे जीवन का अनुभव है ना, उनहत्तर साल का हो गया हूँ, वो कोई ऐसी थोड़ी फेंकता हूँ। और मैंने देखा, मैंने मैंने फील किया है उसको। मतलब अब कोई भगवान कहता है, कोई खुदा कहता है, मैं उसे जब मैं मेरा मजाक का मूड होता है मैं उसको एलियन गॉड भी कहता हूँ। उसमें उसका मतलब ये नहीं कि मैं उसका मजाक उड़ा रहा हूँ, मैं उसको एलियन गॉड भी कहता हूँ। या बहुत सारे लोग कहते हैं कोई सुपर पावर है, मेरा ऐसा मानना है कि कोई है जो इस सृष्टि को सबको चलाता। तुम कहोगे फिर लोग मरते क्यों हैं? वो सब तो मृत्यु तो अवश्यम भावी है ना, वो जो पैदा हुआ वो मरेगा, ये भी कहता हूँ मैं हमेशा। फिर कहोगे दुनिया में लड़ाई झगड़े क्यों होते हैं? ये इसीलिए होते हैं कि अगर एक धर्म होता, मानवता, ये ह्यूमैनिटी, तो नहीं होते लड़ाई झगड़े, कुछ नहीं होते। क्योंकि मानवता तो इतना बड़ा एक एक कॉन्सेप्ट है अपने अंदर, इतना प्यार, इतना अपना तो उसके अंदर भरा हुआ है। ये है चक्कर बाबू। कमल चौधरी क्या कह रहे हो कमल भाई? आ, चाचा जी व्हाट्सएप नंबर नहीं दिया आपने, कॉल ने बोला था यार, भूल गया कमल यार। इतने सारे लोगों से बात होती है ना मेरी, इतने सारे लोगों से, तुम लोग जानते हो कि जब फ़ोन नंबर भेजते हो तो मैं कॉल करता हूँ, बात करता हूँ तुम लोगों से, लगभग सभी से बात करता हूँ। तो दोबारा ईमेल कर देना, ठीक है। मंजू तिवारी, चाचा हम लकी हैं कि आप हमें लाइफ में हो। मंजू क्या हाल है बेटा? अब परिवार में सब लोग ठीक है तेरे? चाचा जी को चरण स्पर्श कैसे आप पहचाना? सुधांशु सिंह, हाँ पहचाना, क्यों नहीं पहचाना। और एक और बात देखो, मैं जब तुम लोग मेरे को ईमेल करते हो और नंबर भेजते हो तो मैं नंबर सेव नहीं करता हूँ ना ईमेल सेव करता हूँ। जब तुम लोग को कॉल कर लेता हूँ, बातचीत हो जाती है मेरी, उसके बाद फिर मैं ईमेल को डिलीट कर देता हूँ, क्योंकि फिर इतनी सारी ईमेल होती है मेरे पास, इतनी सारी ईमेल होती है, फिर ढूंढना पड़ता है किससे बात हुई है, पता ही नहीं रहता है किससे बात हुई है नहीं हुई है। तो इसलिए जिससे बात होती जाती है उसकी ईमेल मैं डिलीट करता जाता हूँ मैं। और ईमेल मेरी फिर बता रहा हूँ, Singh Rajan U S at Gmail dot com, S I N G H R A J A N U S, Singh Rajan U S at Gmail dot com. और मैं सबको कॉल करता हूँ। मैं एक ऐसा यूट्यूबर अनोखा जिसकी ईमेल और फ़ोन नंबर फिका फिका फिरता है। <laughs> लोग कहते हैं आपको डर नहीं लगता, मैं कहता हूँ डर क्या लगेगा यार, मेरे को प्यार करते हो लोग। और फिर, और डर, डर किस चीज़ का होगा ना, बदनामी का। तो मैंने ऐसे कोई काम ही नहीं किया जो मेरे को कोई बदनाम करेगा। उसके बाद भी अगर कोई करना चाहे तो करेगा, लेकिन मेरा ऐसा ही मानना है कि हम जो बोते हैं वो फिर काटते भी हैं, तो उसका कटेगा। <laughs> मैं, मैं उसकी केयर नहीं करता। आप जैसे लोग क्यों नहीं हैं दुनिया में, बताऊं? मैं हमेशा कहता हूं कि रिलीजन ने कबाड़ा कर रखा है, रिलीजन ने, उसके नाम पे पता नहीं कितने कितने मार काट क्या क्या होता है। मैं हमेशा एक बात और कहता हूँ, जब धर्म की बात आती है मैं चप्पल उतार के भाग जाता हूँ। ये मेरी सोच है ना, आपकी सोच हो सकता है अलग हो। आप क्योंकि हम सब लोग हैं जो दुनिया में इतने लोग हैं, उनकी किसी की सोच एक सी तो होती नहीं, सबकी सोच अलग अलग होती है। तो मेरी सोच ऐसी कि मैं धर्म के नाम पर चप्पल उतार के भाग जाता हूँ बहुत दूर एकदम, या जैसे कहते हो ना कि सिर पे पाँव रख के भागना, वैसे भाग जाता हूँ। अब बचता हूँ उनसे, उन, उनसे, उनसे। श्रेया मिश्रा, हेलो अंकल, काफ़ी दिन बाद आपका लाइव देखने का चांस मिला है। श्रेया क्या हाल है? परिवार में तेरे बच्चे, तेरे पति, सबके बच्चों को मेरा इतना सारा प्यार देना और अपने पति को मेरी तरफ से नमस्ते। न्यूज़पेपर कौन सा पढ़ते हो America में? पढ़ने पढ़े न्यूज़पेपर यहाँ पर कोलम्बियन आता है और ओरेगोनियन दो आते हैं, एक कोलम्बियन एक ओरेगोनियन। हमारे, हमारे शहर में मैं कोई सा भी नहीं पढ़ता हूँ। अरे यार आप तो यूट्यूब है ना, सब कुछ पढ़ लो वहाँ पर, लेकिन यूट्यूब पर पढ़ने के लिए आपको बहुत बहुत ही आपको इस दिमाग चाहिए तो उसके लिए ना, क्योंकि वहाँ पर भी दुनिया भर का फर्जी बाड़ा भरा होता है <laughs> यूट्यूब के ऊपर भी। तो यूट्यूब से पढ़ता हूँ मैं सब कुछ। सुधांशु सिंह, अभी आपको ईमेल करता हूँ, ठीक है कर। अर्चित गुप्ता, हेलो चाचा जी, इसराइल वर्सेस पैलेस्टीन कॉन्फ्लिक्ट पर आपका क्या विचार है? मेरा विचार अगले संडे जब मैं लाइव आऊँगा तब बताऊँगा, इसराइल वर्सेस पैलेस्टीन के ऊपर अगले संडे को लाइव में। इस संडे में कोई जवाब नहीं उसका, अगले संडे। और ऐसी ऐसी बातें आपको पता लगेंगी कि ये जो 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 ये इतिहास है इनके झगड़े का, इसराइल और पैलेस्टीन का, ये आज का नहीं है, ये कितना पुराना है, बिफोर बीसी बीसी का है, ये बताऊंगा आपको मैं, जो शायद आप अभी तक आपको पता नहीं होगा। आपने इतने सारे न्यूज़ चैनल पर आप देख रहे होंगे, शायद ही कहीं इक्का दुक्का में तो आपको पता लगा हो, जो नहीं पता होगा कितना पुराना इतिहास है। बताऊंगा अगले संडे को जब मैं लाइव आऊँगा तब।
चाचा जी मैं सब ठीक हूँ और परिवार में सब लोग ठीक हैं। वेरी गुड मंजू। हेलो चाचा जी, हो गई बात। चाचा जी न्यूज़पेपर, चलो मैं कमेंट को थोड़ा चला हूँ मैं, क्योंकि जब मैं रोक देता हूँ कमेंट तो फिर वही आते हैं जो आ रहे होते हैं लगातार। ओके, दुनिया में बहुत सारे लोग Aditya Verma life after death को मानते हैं, लाइफ आफ्टर डेथ पर आपके क्या विचार हैं? यार मैं तो ये मानता हूँ ना कि ये जो जीवन है इसी में जीवन भी है और इसी में ही मृत्यु भी है आपकी, इसी जीवन के अंदर। पता कैसे? बहुत सारे लोग कहते हैं कि ऐसे जीवन से तो अच्छा है कि मर ही जाए, कहते हैं, सुना है ना, इस जीवन से अच्छा तो मर जाए, कहते हैं भगवान इससे अच्छा तो मुझे मौत दे दे, कहते हैं ना। तो ये जीवन जो है ये बहुत ही, मतलब मैं सोचता हूँ कि मनुष्य का जीवन जो है मिलना एक सौभाग्य होता है। बस ये बात है कि हम अगर हम एक रिलीजन को माने जिसको कहते हैं मानवता, और अच्छे काम करें, जितने भले से भले काम हो सकते हैं अपने जीवन से करें, जितना हो सकता है किसी की मदद करने का उसकी मदद करें अपनी हैसियत में। मेरी हैसियत है दस डॉलर से बीस डॉलर तक की मदद करने की है किसी की, है ना, मैं मदद करता हूँ। उससे आगे कोई बढ़ता है तो मैं उससे स्पष्ट कहता हूँ, मैं कहता हूँ यार इससे ज़्यादा मेरी हैसियत नहीं है, क्योंकि मैं एक ही एक ही व्यक्ति की मदद तो नहीं करता हूँ ना यहाँ पर जब मैं हूँ तो दस, पंद्रह, सात, दस, बीस, तीन डॉलर का तेल किसी गाड़ी में पड़वा दिया है, किसी कोई सामान लेने आया दो डॉलर का, उसके पास देखा उसके पास पैसे ही नहीं है, उसके पास एक एक पाई जोड़ के लाया है और वो मुश्किल से हो रहे हैं, अ, क्या बोलते हैं अट्ठानवे पैसे, तो मैं कहता हूँ ये रख ले पैसे, मैं तेरे लिए ले दे रहा हूँ। तो अगर आप ऐसे काम करते हो, इस प्रकार के से जीवन व्यतीत करते हो, तो कोई है, जब आप किसी की मदद करोगे तो कोई है जो जब आपको ज़रूरत होगी तो आपकी मदद करेगा। पता कौन? वही, वही कौन? वो उधर जिसको आप मानते हो। ओके, पॉलिटिशियंस पर आपकी क्या राय है? राय तो मतलब पॉलिटिशियन को जो है वो मतलब एक तरीके से जो मानव सेवा करनी चाहिए, लेकिन पॉलिटिशियन जो है वो स्वयं अपनी सेवा में ज़्यादा <laughs> ध्यान देते हैं ये। लेकिन यहाँ पर जो है पॉलिटिशियन जो होते हैं वो आपको इजीली अवेलेबल होते हैं। कोई भी पॉलिटिशियन जो आपकी स्टेट का, आपके शहर का, वो एमपी हो, एमएलए हो या कोई सेनेटर हो आपका, आप कॉल करो तुरंत फ़ोन उठेगा, आप जब टाइम मांगो आपको मिल जाएगा। तो पॉलिटिशियन का जो काम है उसका काम है सेवा करने के लिए। कोई ज़माना था जब जब लोग पॉलिटिक्स में सेवा करने के लिए आते थे, अब लोग जो है पॉलिटिक्स में आते हैं मेवा खाने के लिए, और ये सच है।
हम्म, हम्म, प्रणय पांडे, कोई ऐसी ख्वाहिश आपकी जो बाकी रह गई हो? हाँ, एक ख्वाहिश है मेरी कि मैंने पढ़ाई नहीं करी, ये ख्वाहिश बाकी रह गई मेरी। किसी ने पिछली बार मेरे से पूछा था, तो अगर जीवन में कभी मौका मिले दोबारा से मेरे को, मैं चौदह पंद्रह साल का हो जाऊं, वापस चला जाऊं टाइम मशीन में घुस के, तो फिर मैं पढ़ाई करूंगा बहुत और दिखाऊंगा लोगों को मैं क्या कर सकता हूँ। Good night sir, good night Mohit. Time क्या है तुम्हारा? दस बज रहा है अभी तुम लोग के तो। क्या बरेली से हैं? ओनली वन मी। हाँ मैं बरेली से हूँ। अबाउट फाइव कह रहा है कुछ दिन पहले मैं बरेली गया था, आपकी याद आ गई। हम्म, मुझे तो बरेली तो मुझे बहुत याद आता है यार, बहुत ज़्यादा, टू मच जिसको कहते हैं। बेहद मिस करता हूँ मैं बरेली को। बरेली के खाने, बरेली की पतंगे, बरेली की सड़कें, सब कुछ बरेली का। आप इजराइल और फ़िलिस्तीन में किसके साथ हो? मैं किसी के साथ नहीं हूँ, आपको भी नहीं होना चाहिए किसी के साथ में। आपको उनका इतिहास ही नहीं पता है ना। और फ़िलिस्तीन और इसराइल के बारे में अगले संडे को जो लाइव आएगा उसमें सवालों का जवाब दूंगा। अस्सलाम वालेकुम चाचा जी, क्या हाल है? अली भाई <laughs> आप साठ रुपए भेज दो, मैं वहाँ आऊँगा तब दे सकता हूँ, भेज सकता हूँ तेरे को, फिर तू ले लेना तू। अच्छा भद्रू पूछ रहा कब है इलेक्शन? इलेक्शन यार मुझे याद नहीं, एक एक ही डेट पे होते हैं यहाँ पर, लेकिन नेक्स्ट ईयर में है इलेक्शन। अंजलि मोटिवेशनल, आप बहुत स्वीट हो और बहुत अच्छे इंसान हो। अरे अंजलि, मैं इसीलिए तो लाइव आता हूँ ना, हम सब लोग अगर ऐसी बन जाएं तो फिर जो ये दुनिया है वो इतनी खुशहाल हो जाए जहाँ पर कोई किसी से झगड़ा ना करे, कोई ये ना, और फिर वही उसी में सबसे बार बार वही एक बात घुसती ना अगर मेरे बंटा धार पता किसने करा हुआ है? <laughs> मेरा धर्म तेरा धर्म, उसने बंटा धार कर रखा है। तुम लोग जो समझदार हो उससे निकलो, इस, इस सोच से बाहर निकलो, उससे कोशिश करो बस एक अच्छा इंसान बनने की। कुछ कुछ देर में कमेंट जो होते हैं वो गायब हो जाते हैं ना, तो फिर मेरे को वेट करना पड़ता है। वीरेन कपाडिया, गुड इवनिंग। अरे वीरेन भाई क्या हाल है, कहाँ हो आजकल, इंडिया में हो या कनाडा में हो आजकल? बहुत दिन के बाद मुलाकात हुई, पाए लागू वीरेन भाई के। अस्सलाम वालेकुम चाचा जी। नजीम, क्या हाल नजीम? बरेली को नाथ नगरी क्यों कहते हैं यार, ये पता नहीं, गूगल करने पता लग जाएगा। अभी मैंने कुछ समय पहले पढ़ा था कि क्यों कहते हैं, पढ़ा था, पढ़ा नहीं था, कहीं देखा था इस पर राजीव रंजन के किसी प्रोग्राम में देखा था, वो कहीं गया था, याद नहीं। भाई तीस रुपये भेज सकता हूँ, भट्टी वाली थैली ले लेना। <laughs> अबे ऐसी बातें मत करो यहाँ पे तुम लोग बैठ के। भद्रू ये सब बातें मत करो तुम लोग भी यार। चलो अच्छा है, अब मेरे पास एक छोटी सी ऑडियंस बची है जो फनी कमेंट तो करते हैं लेकिन अभद्रता नहीं होती है। It's very good. Bareilly कब आना है? बुलेट पांडे आऊँगा तब तो बुलेट पे घुमाना पांडे अपनी मेरे को। अच्छा देख कब आता हूँ पता नहीं, क्योंकि मैं हमेशा एक बात कहता हूँ ना कि कल और अगला पल पता नहीं, <laughs> तो लेट्स सी, देखते हैं। क्या मैं ईमेल कर सकता हूँ? अगर, अगर हाँ करो ना ईमेल, मैं तो कह रहा हूँ सबसे, तुमसे सबसे कहता हूँ मैं, करो ईमेल सिंह राजा न्यूज़ पर। कुबेर मेरा रिप्लाई तो दीजिए। कुबेर तेरा ये क्वेश्चन है, मेरा रिप्लाई तो दीजिए, तो फिर मैंने तेरा रिप्लाई दे दिया, ठीक है। आ, मैं तो किसी के साथ नहीं हूँ, किसी ने कहा है मैं तो मणिपुर के साथ हूँ। देखो ये अच्छी बात बोली ना, हमको उधर उधर देखना चाहिए ना अपने यहाँ। वैसे इसराइल पैलेस्टीन पे अभी नहीं, संडे वाले में, संडे वाले में। बरेली कब आ रहे हो? बुलेट पांडे जी आऊँगा, बुलेट पे घुमाना होगा आपको। जावेद अंसारी नमस्ते चाचा जी। जावेद भाई क्या हाल है? क्या मैं ईमेल कर सकता हूँ? हाँ हाँ करना ईमेल, कितनी बार बता दी, Singh Rajan U S at Gmail dot com. बिल्कुल एकदम फिकी फिकी हो गया comment. I am in India at present. Viren भाई next year I will come here in Canada and USA. Welcome Viren भाई आपका, आ जाओ, वीडियो बनाएंगे साथ में। क्या आता हूँ वीडियो बनाता ही नहीं हूँ तो <laughs> डन हो चुका हूँ मैं। सोचो मेरे पास मैं कैलिफोर्निया के वीडियो पड़ा हुए हैं अभी, एडिट ही नहीं कर रहा हूँ। एक, एक होता ना कि आप एक काम को कब तक कर सकते हो ना, और फिर मेरा कोई जीवन यापन का जरिया था नहीं यार वीडियो बनाना, मैं तो शौकिया बनाता था वीडियो, तो इसलिए पड़े हुए हैं वीडियो कई हैं, शायद पाँच छः तो होंगे वीडियो। लेट्स सी कब डालेंगे। इसलिए लाइव आ जाता हूँ, मुझे लाइव में मज़ा आता है, तुम लोगों से बैठ के बातें करता हूँ, अपनी ज़िंदगी शेयर करता हूँ। फिर जब तुम लोगों से फ़ोन पे बात होती है मेरी, तुम लोग अपनी बातें मेरे को बताते हो, अपनी समस्याएं बताते हो, उनके मैं सॉल्यूशन तुम्हारे को देता हूँ। और बहुत सारे लोगों के समस्याएं जो वो सॉल्व भी हो गई हैं, फिर जब वो हो जाती हैं, फिर वो कहीं पहुँच जाते हैं तो उन, उनको मेरे से बात होती है। जैसे कोई ऑस्ट्रेलिया में है, कोई कैलिफोर्निया में है, कोई कहीं पर है, उन लोगों से मेरी बात होती है तो अच्छा लगता है। भगवान आपको हमेशा हेल्दी रखे। आप बहुत स्वीट हो। हाँ मैं बहुत स्वीट हूँ, ये सच्चाई है। कोई कह सकता है कि तुम घमंड करते हो, नहीं घमंड नहीं करता, वो मेरा सच है कि मैं हूँ ही ऐसा। तुमको यकीन नहीं करोगे, मेरे स्टोर पे America में जहाँ पर मैं काम करता हूँ, सौ प्रतिशत ग्राहक, बच्चे, बड़े, बूढ़े, औरतें, लड़कियाँ, सब मेरे को बेहद प्यार करते हैं मेरे को। चाचा मेरा नाम भी ले लो, इरफान भाई हरियाणा। इरफान भाई क्या हाल है? द प्राइम रिकॉर्ड आ गए भैया, प्राइम भाई नमस्कार। आप या आपकी फैमिली से कोई इंडिया कब आ रहे हैं? श्रेया मिश्रा। श्रेया अभी तो कोई भी नहीं आ रहा है, जब आएगा बता दूंगा मैं तेरे को। वर्ल्ड कप देख रहे हो? मैंने अभी वो देखा था यार, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का मैच, कोई और मैच भी हुआ क्या मुझे पता नहीं, अगर हुआ है तो बता दो, फिर हाईलाइट देख लूंगा, हाईलाइट देखता हूँ मैं। पुनर्जन्म पर, पुनर्जन्म पर आपका क्या सोचना है? मेरा इसी जन्म पे अगर हम सोच लेना, इसी जन्म को अगर हम मनुष्य ने, मनुष्य की योनि में जन्म लिया है ना जो हमने, अगर उसी जन्म को हम सार्थक बना लें तो मैं सोचता हूँ उससे बड़ी फिर पुनर्जन्म की कोई ज़रूरत नहीं है आपको। अगर आपका इस पृथ्वी पर जन्म लेना सार्थक हो गया, और सार्थक पता कैसे होगा? अच्छे काम करने से, भला करने से, किसी का दिल ना दुखाने से, किसी की बुराई ना करने से, जितना हो सके, गलती होंगी मैं हमेशा कहता हूँ, तो सार्थक हो जाएगा। फिर पुनर्जन्म की कोई ज़रूरत ही नहीं है आपको, आप तो अमर हो जाओगे ना फिर। कहाँ पर पता? उसकी नज़रों में जिसने आपको बनाया, अगर आप मानते हो तो वो कहेगा यार मैंने ये बंदा बना के भेजा, देखो इसने सार्थक किया अपने बनाने वाले के उद्देश्य को। ऐसा होना चाहिए जीवन। डूब जाने दो लम्हों को खुशी की लहरों में। आप सिगरेट पीते हो आयुष चौहान? हाँ मैं सिगरेट पीता हूँ। अब चैनल में छोड़ देना इस बात पे मेरा, लेकिन तुम मत पीना। तो कहोगे कि खुद तो पीते हो, आप हमसे कह रहे हो मत पीना, इसलिए कि मेरे पास कोई बचपन में कोई था ही नहीं। माता पिता जो थे वो अलग अलग जॉब करते थे, मैं दादा दादी के पास रहता था, वो रख रखा था उन्होंने बेचारों ने, यही बहुत था, तो बस मेरी वहीं से आदत पड़ गई। लेकिन मेरे जो सन इन लॉ हैं, मेरे जो मेरे ग्रैंड किड्स हैं, मैं उनको हमेशा कहता हूँ, वो कभी मुझसे ये नहीं कहते कि आप तो पीते हो, वो मुझसे कहते हैं नाना कम पिया करो। मैं कम पीता हूँ, मैंने बहुत कम कर दी, लेकिन हाँ मैं सिगरेट पीता हूँ, वो मेरा सच है। उसमें मैं उसमें कोई शर्म या उसकी बात है भी नहीं मेरे लिए कोई, क्योंकि जो जो मैं हूँ वो हूँ, मैं बताता हूँ उस बात को। ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका का मैच आज था, इंडिया का बता कोई मैच हुआ भी और ऑस्ट्रेलिया के अलावा? तो यार देख लूँगा फिर मैं उसको हाईलाइट खत्म होने के बाद में। मंजू कौन जीता उसमें ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका में? अपारा अप अपरिच अपरिचित, अच्छा अच्छा अच्छा, ऑस्ट्रेलिया हार गया। ओ ऑस्ट्रेलिया हार गया, ऑस्ट्रेलिया तो बड़ी बुरी हाल हो रही, पहले इंडिया ने हराया, अब साउथ अफ्रीका ने हरा दिया। 7 eleven में नहीं जाते हो क्या आप सुनील पाटिल? काम करते हो अच्छे तो जाता तो हूँ अभी सैटरडे को, तो आज छुट्टी है ना मेरी, और सैटरडे को वहाँ से लाइव आता हूँ। पिछले बार मैं चक्कर क्या होता है पता, वहाँ जब मैं लाइव आता हूँ वहाँ से तो यार मैं वहाँ काम में होता हूँ बिजी, काम के बीच बीच में मैं एक आध मिनट के लिए कमेंट देखता हूँ, तो कुछ लोग नाराज़ हो जाते हैं, कहते हैं आप हमारे कमेंट का जवाब नहीं देते हो, हमने बीस कमेंट किए, हमने तीस कमेंट किए। तो मैंने सोचा मैं नहीं आऊँगा फिर लाइव। फिर किसी ने मेरे को कैलिफोर्निया से फ़ोन करा स्टोर पे, उसने कहा चाचा मैं आप पिछले लाइव में कहते थे कि स्टोर से लाइव आना बंद कर दूंगा, ऐसा मत करना। उसने कहा जब हम आपको काम करते देखते हैं तो हम बहुत मोटिवेट होते हैं, तो प्लीज़, उसने मुझसे कहा, उसका नाम क्या है, विशाल, उस लड़के का, क्योंकि वो भी ये काम करता है कैलिफोर्निया में किसी स्टोर में ए एम पी एम में। तो उसने कहा कि चाचा आप लाइव आना बंद करना, लाइव ज़रूर आना आप। ओके, हम लोग अभी उठे एंड कर्नाटक टूर से वापस आए, सो ब्यूटीफुल। ओ या कर्नाटका इज, हाँ तुम लोग खूब देख रहे हो, मैं घूम रहे हो, मैं फेसबुक पे तुम लोग की पोस्ट देखता रहता हूँ। चाचा दिखते तो हैंडसम हो, अजय प्रताप सिंह दिखते क्या हैं हैंडसम यार।
इंडिया और अफगानिस्तान का मैच हुआ था चाचा, इंडिया जीत गया। थैंक यू मंजू। तो फिर मैं हाईलाइट देखूंगा अभी इसके लाइव खत्म होने के बाद में उसी की। परसों है भारत पाकिस्तान का। भद्रू भाई thank you very much for the information. चाचा जी आपकी बात बहुत ही बढ़िया होती है। Crafter Chanchal, you are a good speaker. हाँ, और मैं एक बात बताऊं तेरे को, मैं घंटों के हिसाब से बोल सकता हूँ, ऐसी घंटों बैठ के ऐसी बोल सकता हूँ, मज़ा आता है यार तुम लोग के साथ बातें करने में। बुलेट पांडे, चाचा जी कितने साल से America में है, रह रहे हो? चौदह साल हो गए पांडे जी, फोर्टीन ईयर्स। आपका, आपको मेल कर रहा हूँ आयुष चौहान। हाँ आयुष तू तो भूल ही गया मेरे को। एक बार मैंने तेरे कमेंट का कुछ ऐसी टेढ़ा मेढ़ा जवाब दे दिया था, मुझे पता है तू नाराज़ हो गया होगा, मुझे याद नहीं आ रहा वो क्या कमेंट था। हाँ अब शायद, शायद जहाँ तक मेरे को ध्यान आएगा, हो सकता है मैं गलत हूँ, कि तूने मेरे कमेंट किया था, जहाँ तक मैं कहते मैं कह रहा हूँ हो सकता है मैं गलत हूँ, कि तूने कहा था कि चाचा अब आपके वीडियो में मज़ा नहीं आता, तो मैंने, तो मैंने शायद कह रहा हूँ तूने किया था या किसी ने किया था, उसने कमेंट किया था कि चाचा अब आपके वीडियो में मज़ा नहीं आता, तो मैंने उसके जवाब में <laughs> लिख दिया वेरी सिंपल डोंट वॉच। अरे टूट पड़े लोग मेरे पे। <laughs> तो यार बताओ मैंने क्या गलत लिख दिया, मैंने क्या ये बताओ। तो अगर मैंने तेरे को लिखा हो तो आई एम सॉरी, तू मेल कर, अभी कॉल करूंगा तेरे को। ओके हरीश चौहान आपको मेल कर रहा हूँ। ओके पांडे जी हो गया जवाब आपका। चौदह अक्टूबर इंडिया वर्सेस पाकिस्तान, सबसे ज़्यादा मज़ा आता है इसी मैच में। कोई मतलब मेरी वो एक दुश्मनी नहीं है, लेकिन वो इतना रोमांचक मैच होता है कि पूछो मत। और सारी दुनिया के लिए, सारी दुनिया के क्रिकेट प्रेमियों के लिए इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया, या ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड, या फिर आपके इंडिया पाकिस्तान, ये मैच जो होते हैं ऐसे बम्पर सुपर हिट होते हैं। चाचा जी आप लाइव बिल्कुल आया करें। क्राफ्टर रानी क्या हाल है? कुबेर राजपूत चाचा जी मैंने अभी आपको ईमेल किया है। अबे मैं लाइव तो ख़त्म कर दूं फिर देखूंगा, पौने दस हो रहा है, तो देखूंगा कितने लोगों से बात कर सकता हूँ अभी, क्योंकि तुम लोग के सोने का टाइम हो जाता है। लेकिन संडे को फिर सबसे बात हो जाएगी मेरी, जब तुम, तुम लोग की संडे की सुबह होगी तब फिर मैं कॉल करूंगा। कुछ लोगों से अभी बात कर लूँगा। वीड लीगल है America में, फालतू फोकट पूछ रहा। हाँ वीड हमारे यहाँ तो लीगल है, गांजा ना, गांजा लीगल है, क्योंकि पहले इलीगल तरीके से बिकता था गांजा, तो लोग तब भी खरीदते थे पीते थे। अब यहाँ पर तो उन्होंने जब इलेक्शन होते तो इलेक्शन में उन्होंने पूछा लोगों से कि भाई आप क्या चाहते हो कि वीड को लीगल कर दिया जाए, तो लोगों ने कहा, अधिकांश लोगों ने कहा हाँ हम चाहते हैं कि वीड को लीगल कर दिया जाए। तो यहाँ पर अब लीगल है वीड, आप बाज़ार से जाके खरीद सकते हो, उसमें नो प्रॉब्लम। फोर्टी टू मिनट हो गए, कम ऑन। आपके फेवरेट बुक कौन सा है? स्वप्निल बुक मेरी, मैंने यार बुक तो मैंने कोई पढ़ी नहीं, मैंने बचपन में जब, तुम लोग तो अब उन किताबों को जानते भी नहीं होगे शायद, चंदा मामा, पराग, नंदन और धर्मयोग, हिंदुस्तान, कादम्बिनी, सारिक, सरिता, सारिका, गृह शोभा, कोई दुनिया की ऐसी इंडियन क्या आउटलुक, इंडिया टुडे, कोई किताब, कोई ऐसा, और फिर गुलशन नंदा के उपन्यास, कैप्टन कर्नल विनोद और कैप्टन हमीद के जासूसी उपन्यास, उसे उसके अलावा बहुत सारा रजनीश का लिटरेचर मैंने बहुत कुछ पढ़ा यार, बहुत। कुबेर में देख लूँगा अभी। द प्राइम रिकॉर्ड, चाचा जी फिलाडेल्फिया का यूएसए गवर्नमेंट कुछ करती क्यों नहीं? फिलाडेल्फिया में क्या हो गया मुझे पता ही नहीं। अभी आप कहाँ हो? शुभम दीवान, अभी मैं घर पे हूँ चाचा। हाँ ईमेल में देख लूँगा। बरेली आओ तो आपसे मिलने आऊँगा नवनीत, आऊँ आऊँगा यार। देख वीरेन कपाड़िया, पैंथम एंड किसको किड वर माई फेवरेट। मैं तो यार अंग्रेजी में पढ़ी नहीं वीरेन भाई, मैं तो, लेकिन जब मैं छोटा था जितनी भी जितने भी वो आते थे, क्या कहते हैं बच्चों की कहानियाँ किताबें आया करती वो सारी मैं एक एक पढ़ी मैंने, एक एक। Health system and education system के बारे में बताओ, इंडियन आर्मी जॉब्स, हेल्थ, यहाँ यहाँ पर बता सकता हूँ, बड़ा विषय है, किसी लाइफ में बताऊंगा, बहुत महंगा, बस ये बता रहा हूँ। और America में जो है 92% लोग जो हैं उनका कोई ना कोई प्रकार का बीमा हेल्थ का होता है, उसके बगैर यहाँ पर कोई गुजारा नहीं होता है। दुबई आ जाओ जुनैद, अबे यार दुबई एक एक बंदे ने मुझसे कहा था एक बार दुबई आ जाओ, बात हुई मेरी, मैंने अपना नंबर दिया, बोला मैं आपको घुमा दूंगा दुबई। जब मैंने दुबई आने के लिए कहा, क्योंकि मैं जब इंडिया जाता हूँ तो मैं दुबई में मेरा हॉल्ट होता है, उसके बाद वो गोल हो गया, उन्होंने जवाब ही नहीं दिया कोई मेरे को। <laughs> वैसे कह रहा था दुबई आओ मैं घुमा दूंगा आपको। क्या कह रहे हैं चाचा, जॉब दिला देंगे आप, आ जाऊं? अब जॉब जो आ जाता उसको मिल जाती है यहाँ पर, चाहे कैसे भी आए हो आप। चाचा जी आप वीक में कम से कम फालतू फोकट 3 लाइव करो, <laughs> कौन देखेगा। <laughs> मैं 2 लाइव तो आता हूँ ना, एक तो घर से आता हूँ और एक मैं आता हूँ वहाँ से स्टोर से। स्टोर का मुझे बुरा लगता है कि मैं तुम लोग के जवाब नहीं दे पाता हूँ कमेंट के ढंग से। वहाँ पर सैटरडे को वहाँ से लाइव आऊँगा, 3 ही हो जाएंगे इस बार तो, सैटरडे को वहाँ से लाइव आऊँगा स्टोर से, और संडे को तो मैं आते ही आता ही हूँ लाइव घर से। सैल्यूट आपकी एनर्जी को स्वप्निल सोनवाने, थैंक यू स्वप्निल। मैंने कहा था आप सिगरेट प्रमोट करते हो, प्रमोट नहीं, मैं सिगरेट को मैं प्रमोट नहीं करता बिल्कुल भी, क्योंकि वो हानिकारक है ना। मेरे तो मतलब बचपन में कोई था नहीं ना, मैंने बताया मैं कभी नहीं, मेरे नाती पोते हैं वो शायद कभी भी नहीं पियेंगे। मेरे नाती पोते यहाँ तो लड़के लड़कियाँ सब पीते हैं, उनमें से कोई वो कहते हैं हमने आ, आ, आपने आपने वो कहते हैं मुझसे कि आपने हमारे सबके बदले की पी ली। <laughs> ओके, अरे यार चाचा दिल्ली आ जाओ, सचिन खत्री। अबे दिल्ली में तो ना, दिल्ली में सचिन मेरे इतने इतने मेरे चाहने वाले ना, इतने चाहने वाले हैं कि इसकी कोई तादाद नहीं है, सच बता रहा हूँ। शायद दुनिया में सबसे ज़्यादा कहीं मेरे मेरे चाहने वाले होंगे तो वो दिल्ली में ही होंगे। गांव में चौपाल लगती है क्या? अबे हट, यहाँ चौपाल वाल कोई, यहाँ कोई किसी को मतलब नहीं लगता, कोई किसी से चौपाल कहाँ रहेगी। डेयरी बर्न आप जो करते हो ठीक है, इतनी एज होने के बावजूद चौपाल नहीं लगती है। क्रिसमस की डेकोरेशन कब से शुरू होती है वहाँ पर? मेरे ख्याल से नवंबर से शुरू होती है। और वो सब तो इतने वीडियो बना दिए यार उस तरीके के, तो मैं तो वीडियो से उकता गया हूँ अब। लोग धक्के खाते फिर रहे हैं, पता नहीं कहाँ कहाँ देखो, <laughs> रोज़ रोज़ वीडियो बना रहे हैं, डाल रहे हैं, उनकी मजबूरी है ना, उनका उनकी जीविका चलती है उससे। ओके ताऊ जी, मेरा हैंडीक्राफ्ट का बिजनेस है, मैं एक्सपोर्ट करना चाहता हूँ, कैन यू गाइड मी? नहीं यार, मैं तो एक छोटा सा cashier हूँ ना, मैं तो उसमें कुछ भी गाइड नहीं कर सकता हूँ तेरे को, तू उस पर देख ले गूगल पे, वहाँ पर तो सब मिल जाएगा। नासिक आ जाओ। चाचा जी आपके कितने लड़के हैं? बुलेट पांडे मेरे तुम ही लोग हो सब मेरे लड़के जो जो मेरा लाइव देखते हो वही सब मेरे लड़के हैं, बाकी और कोई लड़का है नहीं मेरे पास। लोग मुझसे कहते थे कि आपके पास कोई बेटा नहीं है, आपका बेटा नहीं है, बड़ा बहुत ही मतलब दुखी हो गए मुझसे। मुझे कोई दुख नहीं, उन्हें दुख होता था, अरे अच्छा तीन लड़की हैं कोई बेटा नहीं है, <laughs> उन्हें दुख होता था मुझे, या वो मेरा दिल दुखाना चाहते होंगे ये सोच के। तो ऊपर वाले ने मेरे को इतने बेटे दे दिए, तुम सब तो हो मेरे बेटे भी हो, मेरे दोस्त भी हो। हम्म, अपना मेरा घर आपके घर से कितना दूर है प्लीज़ बताइए, by the way love you. अपना America का घर शायद पाँच हज़ार किलोमीटर होगा, मैं गया था, था अपना America के पास, अपना America और रोहन बिरदी, जब उनको कोई दुनिया में जानता नहीं था कोई <laughs> तब मैं गया था उनका चैनल प्रमोट करने के लिए। अजय प्रताप चाचा आप बोलते बहुत हो, हाँ ये सच बात है, <laughs> तभी तो तुम बैठता तो यहाँ पे मेरी बातें सुनने के लिए। ओके, यूएसए में सिटीजन मिलने के बाद में कहाँ कहाँ वीज़ा फ्री हो जाएगा हो जाएगा ये पता नहीं यार। सिटीजनशिप मिलने के बाद बहुत सारी कंट्रियों में जो है फिर यूएस सिटीजन को वीज़े की ज़रूरत नहीं होती, उनको ऑन द अराइवल मिल जाता है वीज़ा जैसे ही पहुँचे। अगर तू गूगल सर्च करेगा तो वहाँ तेरे को पता लग जाएगा। ओके, वेंडिंग मशीन का कितना क्रेज़ है वहाँ पर? मोहम्मद, वेंडिंग मशीन का कोई खास क्रेज़ नहीं है यार, क्योंकि यहाँ की यहाँ तो वो कॉमन चीज़ है ना, वो सारी कॉमन चीज़ है, तो उसका क्रेज़ क्या होगा? क्रेज़ तो उस चीज़ का होता है कि जहाँ जो आपके यहाँ कॉमन ना हो और वो चीज़ वहाँ पर आ जाए प्रचलन में, तब उसका क्रेज़ होता है। बाकी यहाँ पर तो वो कॉमन चीज़ है। इम्पोर्टर बन जाओ हैंडीक्राफ्ट, अबे हट, मुझे पैसों की ज़रूरत ही नहीं। <laughs> सबसे बड़ी तो मेरी यही प्रॉब्लम है। लोग पता नहीं कितने लोग मेरे को ऑफर देते हैं कि आप ये कर लो वो कर लो, हमारा ये बिजनेस है वो बिजनेस है। आई डोंट केयर यार, मुझे मेरे पास जितना है रोटी मिल जाए खाने के लिए, दैट्स इट।
रो रोचेस्टर कैसी जगह है? जो बढ़िया जगह है, फर्स्ट क्लास। कुबेर भाई मैं बहुत दिनों से रह रहा हूँ यहाँ पर, चौदह साल हो गए। इंडियन आर्मी जॉब्स, पुलिस में जॉब करने के लिए क्या करना पड़ता है? पुलिस पीछे पीछे घूमती लोगों के, हाथ जोड़ती कि नौकरी कर लो, नौकरी कर लो, पुलिस और मिलिट्री। <laughs> मैंने भी एक वीडियो लगाया था, उसमें दिखाया था मैंने कि पुलिस कैसे बैठी रहती, जो सार्वजनिक जो मेले होते हैं लगते हैं, वहाँ पुलिस का स्टॉल लगा होता है, मिलिट्री का स्टॉल लगा होता है, पलक पावड़ा बिछा के बैठते थे, कहते हैं आ जाओ भैया नौकरी कर लो पुलिस की। बोलना भी सबको नहीं आता, कुछ तो सीख लो, इतना कड़वा, कोई बात नहीं यार, मैं मैं माइंड नहीं करता यार, जिसकी जितनी समझ है वो वैसी तो बोलेगा ना, वो वैसी कमेंट करेगा, तो मैं इन सब बातों से माइंड नहीं करता। चाचा लड़कियों के लिए America पढ़ना है, नौकरी करना कितना महफूज है? अब मैं कह दूंगा तो यकीन नहीं होगा, इतना महफूज कि इंडिया से शायद लाख गुना महफूज। अब इसी बात पे भड़क मत जाना, वो सच्चाई है, जो लोग America में रहते हैं वो जानते हैं इस बात को, बिल्कुल महफूज। हमारे यहाँ बरसों हो गए, हमारी शॉप पे बरसों हो गए, नाइट शिफ्ट लड़कियाँ करती हैं दो, पाँच दिन एक करती है और दो दिन एक करती है, लड़कियाँ जवान लड़कियाँ करती हैं शिफ्ट, कोई डर नहीं। जब हमारी दुकान ही खुली होती 7 eleven और मीलों मीलों दूर तक सब कुछ बंद होता है, सब कुछ बंद होता है, तब बिल्कुल सेफ्टी। यहाँ पर वो चलन ही नहीं कि लड़की को अकेले देख के उसको झपट लिया या छेड़ दिया या छेड़ना या छेड़खानी या ताना करना या एक तरफा प्यार, यहाँ पे नहीं होता ऐसा। ये सच है, मैं बोल देता हूँ ये बात, इसी बात पे लोग नाराज़ हो जाते हैं, पूछा तो बता दिया। अरे चाचा मैंने क्या बोला और आप क्या समझ रहे हो सचिन? मैं मैं तो कुछ कुछ नहीं समझ रहा हूँ, मैं तो देखा भी नहीं तेरा कमेंट। पंकज सिंह बरेली, पंकज जी ठाकुर साहब प्रणाम, बरेली वालों। मिनिमम सैलरी कुछ नहीं होती यहाँ पर, आवर के हिसाब से मिलते हैं पैसे, अलग अलग स्टेट में अलग अलग पैसे होते हैं। वो हमारे स्टेट में पंद्रह डॉलर पचहत्तर सेंट मिलते हैं एक घंटे के। और इस पर एक दिन लाइव आ जाऊंगा, तब बता दूंगा पूरी कहानी क्या थी। पुलिस की सैलरी ये तो वीडियो देख बनाना पड़ेगा इसके लिए। कुबेर राजपूत, चाचा जी मैं मध्यम वर्ग परिवार से हूँ, क्या मैं कभी घूम पाऊंगा? मैं तो खुद मध्यम वर्ग परिवार से था, ऊपर वाले ने ला के पटक दिया, मैंने कभी सोचा भी नहीं था, सपना भी नहीं देखा था, तो कल का कुछ नहीं पता यार। डियर आती हैं Vancouver में, और नहीं जिन लोग के घर ऐसे एरिया में होते हैं जो फॉरेस्ट के पास होते हैं वहाँ पर डियर आते हैं, बहुत कॉमन बात होती है, बहुत ही कॉमन बात होती है। फिफ्टी वन मिनट हो गए, थोड़ी देर और बैठा हूँ, फिर बर्तन धोने मेरे को। ताऊ जी और best Navneet Kushwaha, I love you. Saurabh Soni चाचा जी को क्या आप कोई वीडियो नहीं आएगा? मुझे आपके वीडियोस का आएगा, शायद कल आ जाए। <laughs> वीडियो है मेरे पास, मैं डन हो गया हूँ यार, सच बात तो ये पढ़ूंगा वीडियो, एक एडिटेड वीडियो पूरा एडिट किया हुआ मैंने, पियर थर्टी नाइन एक जगह है कैलिफोर्निया में, पियर थर्टी नाइन का वीडियो मैंने पूरा सब कुछ एडिटेड है वीडियो मेरा, बस मुझे वॉइस ओवर करना, लेट्स सी, शायद शायद कल आ जाए।
सौरभ सोनी आ जाएगी वीडियो, डोंट वरी। कोई कमेंट था, क्या था आपकी फेवरेट? कभी कभी कमेंट चले जाते हैं ना। आपका फेवरेट फूड जुनैद मैं हमेशा बताता हूँ, दाल चावल, अरहर की दाल, चावल सफ़ेद उबले हुए और सलाद और चटनी, मज़ा आ जाता है लंच खा के। क्लाइमेट कैसी है? अब तो ठंड शुरू हो गई, सपने सोने क्लाइमेट में अब ठंडा शुरू हो गया। चाचा जी आपको प्रणाम, रमेश कुमार प्रणाम भाई। अभी टाइम कितना हो रहा है? टाइम बहुत ख़राब हो रहा है, दस बजे, दस बजने में पाँच मिनट है, तुम्हारे यहाँ हो रहा होगा कितना, दस पैंतीस वहाँ पर। महाराष्ट्र सुहास नाम ले लो चाचा जी, सुहास भाई नाम ले लिया आपका। चाचा जी जीवन में किसी अपराध बोध से कैसे बाहर निकले पृथ्वी? अरे वेरी सिंपल यार, वेरी सिंपल, अपराध बोध से बाहर निकलना कोई मुश्किल काम नहीं है। पता कहाँ जाना पड़ेगा? जिसको तू मानता है उसके पास। मैं सबसे यही कहता हूँ, किसको मानते हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो है एक ही। अपराध बोध से निकलना, उसके पास जाओ सीधे साफ मन से और उससे कहो मुझसे गलती हुई है, तुझे पता है मैं तेरे पास अपराधी बन के आया हूँ, मुझे माफ़ कर, अब जीवन में दोबारा से करूँगा नहीं, नहीं होगा मुझसे, और तू मेरी हेल्प करेगा, निकल जाओगे। बहुत आसान है, मैं सबसे कहता हूँ, कहाँ जाओ वहीं जाओ जिसको मानते हो। हाँ, how is it living in abroad? ठीक है यार। ब्रजेश सिंह क्या हाल है? हम्म, साहू जी, चाचा जी मेरा नाम ले लो, सुग्रीव प्रसाद साहू ले लिया। ब्रजेश सिंह हो गया, आयुष चौहान तेरा हो गया। आप हमेशा अच्छी बातें बताते हो, क्राफ्टर चैनल, कोशिश करता हूँ यार। आपको खुश देखकर बहुत खुशी मिलती है चाचा जी। रमेश कुमार, रमेश भाई नमस्ते। अब मेरे को तुम लोगों से मिलकर खुशी मिलती है, इसीलिए मैं लाइव आता हूँ, वीडियो कम बनाता हूँ, लाइव <laughs> ज़्यादा आता हूँ। क्या अ, कुबेर चाचा जी आपसे कुछ, आपके कुछ कीमती समय लेकर आपसे कॉल पर बात करना चाहता हूँ। तो तूने मेरा नंबर भेजना सिंह राजा न्यूज़ पे, अभी सबसे पहले तेरे को कॉल कर लूँगा। चल लाइव खत्म होने वाला, मेरा नंबर भेज दे तू अपना। आज सेवन हाँ आज छुट्टी है यार मेरी, मेरी छुट्टी तब होती है जब, तो जब मेरी बेटी जाती है काम करने, तो आज वो गई है काम करने मेरी जगह पर, तो इसलिए मेरी आज छुट्टी है। वो बैंक में भी काम करती है और एक दिन मेरे बदले काम करने जाती है 7 eleven पे। इलेक्ट्रिक सिस्टम का बता दूंगा यार। अरे अच्युत भाई क्या हाल है? पार्शियली ट्रू, बस अपनी अपनी सोच है यार, है ना। हम्म, टाउन हाउस कितने की मिलती है पता नहीं यार मुझे। सुग्रीव प्रसाद थैंक यू चाचा जी। सरकार नौकरी की क्रेजी है क्या? लेट लतीफ़ क्या हो गया? लेट लतीफ़ रिव्यू आज तो बहुत देर में आया। नहीं यहाँ पर नहीं है यार क्रेज बिल्कुल।
बिल्कुल क्रेज़ नहीं, क्योंकि प्राइवेट नौकरी बहुत अच्छी तनख्वाह मिलती है, तगड़े पैसे मिलते हैं। चलो यार पचपन मिनट हो गए, अब मैं देखता हूँ तुम लोगों से कितने लोगों ने मेरे को ईमेल करी है, उनमें से कुछ लोगों से जिन्होंने नंबर भेजोगे अभी बात कर लूँगा, और बाकी संडे को बात होगी। और संडे के लाइव में कोशिश करूँगा कि फ़िलिस्तीन और इसराइल के ऊपर आप लोगों से बात करूँ। अब जाने का वक्त हो गया है, और जाने से पहले जो मेरा यूट्यूब का फैमिली है वो जानता है मैं क्या कहता हूँ, पता है ना। जाने से पहले वही बात, क्या मेरे यार शब्बा खैर, और शब्बा खैर कोई गाली नहीं होती, उसका नाम मतलब होता है good night. Bye guys, take care, फिर मिलूंगा किसी और लाइव में। I love you.